इंग्लिश कैसे सीखें यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है। अगर आपको इंग्लिश समझ में आती है तो आपको बोलने में सिर्फ इसी वजह से परेशानी होती है क्योंकि आपको आइडिया नहीं होता है कि आप क्या बोलें। इसी तरह की मैंने एक और वीडियो बनाई थी माई डेली रूटीन की, वो वीडियो काफ़ी पसंद की गई, अच्छी वीडियो थी। उसी तरह की ये भी वीडियो है जिसमें आप अपने बारे में बता सकते हैं। ये एक तरह से फैमिली के बारे में नहीं, आपके खुद के बारे में होगा। आपका इंट्रोडक्शन कैसा हो, आप अपने आप को लोगों से इंट्रोड्यूस कैसे कराएं इंग्लिश में, ये क्लास उस चीज़ को बताती है। अगर आप मेरी डेली रूटीन वाली और ये दोनों वीडियोस देखते हैं तो आपको काफ़ी कुछ समझ में आ जाएगा कि आप अपने बारे में कैसे बताएं और सही इंग्लिश कैसे बोलें। तो इस वीडियो में मैं पहले एक एक लाइन को ट्रांसलेट करते हुए उसकी सही मीनिंग आपको बताऊंगा और आप उसको समझ करके बोलने की कोशिश करेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। My family, मेरा परिवार। माई का मतलब जैसा हम जानते हैं मेरा, फैमिली का मतलब होता है परिवार, मेरा परिवार। माय नेम इज जय, मेरा नाम जय है। आप चाहे जय कहें, आर्यन कहें, जो भी नाम हो आपका, प्रेम कहें, प्रीति कहें, प्रकाश कहें या फिर परवेज कहें, कुछ भी कहें, जो आपका नाम है उसे आप कह सकते हैं। I live in Kolkata with my small family. I live in Kolkata, मैं कोलकाता में रहता हूँ, विथ माई स्मॉल फैमिली, अपने छोटे परिवार के साथ। I live with my parents and my sister, मैं अपने माता पिता और अपने बहन के साथ रहता हूँ। I live with my parents, parents का मतलब होता है माता पिता या फिर जिसे हम माँ बाप कह सकते हैं, अम्मी अब्बू, हम इसे ऐसे भी कह सकते हैं। सिस्टर का मतलब बहन। We have a small beautiful house, हमारे पास एक छोटा सा सुंदर घर है। स्मॉल का मतलब छोटा, ब्यूटीफुल का मतलब सुंदर, लवली जिसे कहते हैं, हाउस का मतलब घर। We are all very happy in our house, हम सभी अपने घर में बहुत खुश हैं। वी आर ऑल, हम सभी लोग हैं, वेरी हैप्पी बहुत खुश। वेरी हैप्पी का मतलब क्या होता है? बहुत खुश। हम सब बहुत खुश हैं इन आवर हाउस, अपने घर में। आवर का मतलब होता है हमारा, इसको आर भी बोलते हैं, इन आर हाउस ऐसे बोलेंगे। एक होता है ए आर ई, इसे भी आर पढ़ते हैं। एक होता है एच ओ यू आर, इसे भी आर पढ़ते हैं। सही प्रोनाउंसिएशन इसका भी आर है, इसका भी आर है, इसका भी आर है, लेकिन इसको कुछ लोग हावर बोलते हैं, कुछ लोग इसको आवर बोलते हैं। ये हावर तो नहीं है, आवर आप इसे ज़रूर बोल सकते हैं। माई Parents are very good मेरे माता पिता बहुत अच्छे हैं। My father is a teacher in a school मेरे पिताजी स्कूल में एक मास्टर हैं, एक अध्यापक हैं। टीचर का मतलब अध्यापक। My mother is a housewife मेरी माता गृहिणी हैं। हाउसवाइफ का मतलब क्या होता है? जिसे हम गृहिणी बोलते हैं, जो अपने घर का कामकाज करने वाली महिला होती है, उसे गृहिणी बोलते हैं। My parents help me with my studies मेरे माता पिता मेरी पढ़ाई में मेरी मदद करते हैं। स्टडीज का मतलब क्या है? पढ़ाई। मेरे माता पिता मेरी पढ़ाई में मेरी मदद करते हैं। My mother gets up in the morning मेरी माता सुबह उठ जाती हैं। गेट्स अप गेट अप का मतलब क्या होता है? उठना। इसी तरह का एक वर्ड मैंने आपको बताया है वेक अप इसका भी मतलब होता है उठना। माई मदर वेक्स अप भी हम इसे कह सकते हैं। My mother wakes up in the morning and और cooks for the whole house और वो पूरे घर के लिए खाना बनाती हैं। कुक्स का मतलब होता है खाना पकाना खाना पकाना और वोल हाउस पूरे घर के लिए। ठीक, वोल का मतलब पूरे। My sister studies in school मेरी बहन स्कूल में पढ़ती है। एक चीज का ध्यान दीजिएगा, ये प्रेजेंट इंडिफिनिट टेंस में बताया जा रहा है। माई मदर सिंगुलर है, इसलिए यहाँ पर एस लगा हुआ है। अगर यहीं पर ये होता कि माई पेरेंट्स तो यहाँ पर एस नहीं लगता। माई पेरेंट्स गेट अप हो जाता, वो गेट्स अप नहीं होता। इसी तरह माई सिस्टर स्टडीज है ये, अगर माई सिस्टर्स मेरी बहनें, तब यहाँ पर स्टडी होता, स्टडीज नहीं। शी इज वेरी इंटेलिजेंट वो बहुत प्रतिभाशाली है। इंटेलिजेंट का मतलब होता है प्रतिभाशाली, प्रतिभाशाली, जिसे टैलेंटेड कहते हैं, ब्रिलियंट कहते हैं। एंड और हार्ड वर्किंग, और वो बहुत परिश्रमी भी है। हार्ड वर्किंग का मतलब क्या होता है? परिश्रमी, जो मेहनत करता हो। इसके लिए एक वर्ड होता है इंडस्ट्रियस। इंग्लिश में इंडस्ट्रियस का भी मतलब होता है हार्ड वर्किंग, और आम बोलचाल की इंग्लिश में उसे लेबोरियस भी बोलते हैं। She helps me with my studies वो मेरी पढ़ाई में मेरी मदद करती है। She is very smart in her class वो अपनी क्लास में बहुत स्मार्ट है, यानी वो अपना काम बहुत अच्छे से करती है। शी ऑलवेज, वह हमेशा, ऑलवेज का मतलब क्या होता है? हमेशा।
comes first, हमेशा वो क्लास में पहले नंबर पे रहती है। I study in class nine, मैं कक्षा नौ में पढ़ता हूँ। I like indoor games like carrom, मुझे इंडोर गेम्स जैसे कि कैरम खेलना पसंद है। इंडोर गेम्स उसे बोलते हैं जो बड़े मैदान में ना खेलकर छोटी सी जगह पर खेला जाता है, उसे इंडोर गेम्स कहते हैं। My parents are very simple, मेरे माता पिता बहुत साधारण हैं। सिंपल का मतलब क्या होता है? साधारण। They are always ready to help the needy people, वो हमेशा ज़रूरतमंदों की मदद करने के लिए तैयार रहते हैं। दे आर ऑलवेज रेडी, वो हमेशा तैयार रहते हैं, to help the needy people, ज़रूरतमंद लोगों की मदद करने के लिए। नीडी पीपल का मतलब क्या है? ज़रूरतमंद लोग, ज़रूरतमंद लोग, जिसे हम पुअर भी एक तरह से कह सकते हैं, पुअर पीपल। ऐसे ज़रूरी नहीं है कि जिसे ज़रूरत हो वो गरीबी हो, लेकिन फिर भी हम अपने सेंटेंस को अच्छा करने के लिए उसे कह सकते हैं कि मेरे माता-पिता गरीबों की हमेशा मदद करते हैं। They are of a compassionate heart, उनका हृदय बहुत करुणामय है, उनका हृदय बहुत रहम दिल है, वो बहुत रहम दिल है। ठीक है, कंपैशनेट हार्ट का मतलब क्या होता है? जिसके अंदर रहम हो, दूसरों के लिए करुणा हो। हार्ट का मतलब हृदय, दिल। उनका दिल बहुत नर्म है, हम इसे ऐसा भी कह सकते हैं। कंपैशनेट का मतलब तो ऐसे होता है करुणा। क्या होता है? करुणा, जिसका मतलब होता है दूसरों के प्रति प्रेम का भाव रखना, दूसरों के प्रति रहम का भाव रखना, दूसरों की परेशानियों को समझना, हम ऐसा यहाँ कह सकते हैं। I am proud of my parents, मुझे अपने माता-पिता पर गर्व है। प्राउड का मतलब क्या होता है? गर्व, जिसे हम फक्र कहते हैं। क्या कहते हैं? फक्र। मुझे अपने माता-पिता पर फक्र है। My parents and my sister love me very much, मेरे माता-पिता और मेरी बहन मुझे बहुत प्रेम करती हैं। वेरी मच का मतलब क्या है? बहुत। ठीक है, तो उम्मीद करता हूँ इस क्लास में बताई गई वर्ड मीनिंग आपको अच्छी लगी होंगी। कौन सा वर्ड आपको सबसे अच्छा लगा, कौन सा सेंटेंस आपको सबसे अच्छा लगा, उसको आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। इसी तरह की वीडियोस पाने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और किसी ना किसी अपने एक दोस्त को ये वीडियो शेयर कर दीजिए और वीडियो आप लाइक करके जाइएगा। मैंने शुरू में नहीं कहा, अब कहता हूँ, क्योंकि जब मैं आपसे ये कहता हूँ तो आप लोग लाइक ज़रूर करते हैं। तो चलिए मिलते हैं फिर अगले वीडियो में।